Hello everyone, welcome back to my kitchen. आज मैं बनाऊंगी पैन पिज़्ज़ा। इसको ब्रेड पिज़्ज़ा भी कह सकते हैं। जैसे घर में कुछ स्पेशल खाने का मन करे तो उस टाइम में इस टाइप का रेसिपी बना के रेडी कर सकते हैं। इसमें ना ज़्यादा कुछ झंझट कुछ भी नहीं है, कोई बिगिनर्स है वो भी बना के रेडी कर सकते हैं। और इसमें ना Healthy भी है, एट the same time बहुत चीप भी है। जैसे आप इस टाइप का पिज़्ज़ा मार्केट से ऑर्डर करेंगे तो उसको टू फिफ्टी रुपीज़ तो लगेंगे ही, लेकिन घर में बनाएंगे तो आपको फिफ्टी रुपीज़ भी नहीं चाहिए। इतना चीप रेट में आप घर पे इसको बना के रेडी कर सकते हैं और टेस्ट बाहर का पिज़्ज़ा से भी कोई ज़्यादा टेस्टी होती है। तो आप देखिए इसको बनाना कितना आसान है और बहुत सारे लोग एक साथ एंजॉय भी कर सकते हैं। जैसे घर में दो तीन आदमी को तो एक साथ ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कोई भी टाइम पे आप बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए कैसे बनाती हूँ। इसको बनाने के लिए मैंने एक पैन गरम करने के लिए रख दिया, उसमें थोड़ा सा बटर डाला। बटर आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, टू टेबल स्पून भी डाल सकते हैं। मैंने वन टेबल स्पून बटर डाला। बटर जैसे मेल्ट हो जाएंगे तो मैं बहुत सारे इसको लहसुन को चॉप करके रखा था उसको डाल दिया। गार्लिक तो इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर डालती है और इस गार्लिक को ना ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना, थोड़ा सा इसको सौटे करना है। जैसे ही कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएंगे उस टाइम पे हम लोग बाकी सब वेजिटेबल ऐड करेंगे। अब देखिए इसको वेजिटेबल मैंने कैबेज जैसे पत्ता गोभी को चॉप्ड करके रखा, कैरेट को जैसे कैरेट को भी चॉप्ड करके रखा था, गाजर और मैंने थोड़ा सा कैप्सिकम भी डाल दिया। आप चाहे तो रेड बेल पेपर भी डाल सकते हैं, ऑलिव भी डाल सकते हैं, ब्रोकोली भी डाल सकते हैं, मशरूम भी डाल सकते हैं और चिकन भी डाल सकते हैं। जो आपका मन चाहे आप डाल सकते हैं, और नहीं तो बॉइल्ड एग भी आप इसका साथ डाल सकते हो। अभी इसको थोड़ा सा सौटे करने के बाद मैंने सॉल्ट ऐड किया, क्योंकि ये वेजिटेबल तो हम लोग ऐसा ही सैलड में खाते हैं तो ज़्यादा ओवर कुक करने का कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें थोड़ा सा सौटे करना है, कच्चापन थोड़ा सा हटाना है। और इस स्टेज में मैंने ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्ची का पाउडर थोड़ा डाल रही हूँ। ये तो ज़रूर डालना है, इसमें ना बहुत अच्छा फ्लेवर लाते हैं। जैसे मार्केट से हम लोग पिज़्ज़ा खाते हैं ना, उससे भी ज़्यादा टेस्ट ला देते हैं। मुझे तो बहुत पसंद है ब्लैक पेपर पाउडर और इसको हेल्थ बेनिफिट भी बहुत है, तो ज़रूर डालिए। तो मेरा वेजिटेबल सौटे हो गई, मैंने इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और अपना इस स्टेज में ज़्यादा वेजिटेबल में कुछ मसाला डालने का ज़रूरत नहीं है, जितना कम डालेंगे उतना ही आप टेस्टी बनेंगे। तो मैंने और एक टेबल स्पून बटर फिर डाल दिया। आ, तो इसको भी मेल्ट होने तक वेट करना है। जैसे मेल्ट हो जाएंगे हम लोग, मैं बोल रहे हैं ना, दो ब्रेड से हम लोग बनाएंगे इसको, ज़्यादा ब्रेड की भी ज़रूरत नहीं है। जैसे आप लोग को घर में ब्रेड पड़ा हुआ है, फ्रीज़ में ऐसा रखा हुआ है, जैसे वो थोड़ा हार्ड हो गई, उस टाइम पे इस टाइप की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और ऐसा नॉर्मल तो कर ही सकते हैं। और पिज़्ज़ा बेस बनाने का कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे कोई बिगिनर्स है ना, उनको तो पिज़्ज़ा बेस बनाना आता नहीं है और मार्केट से ख़रीदने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप ब्रेड से ही इसको बना, ब्रेड तो सबका घर में रहते हैं। तो मैंने इसका थोड़ा सा टमाटो केचप डाल के इसको अप्लाई कर दिया। आप देखिए ऐसा ही थोड़ा सा अप्लाई कीजिए तो सब खट्टा मीठा एक टेस्ट भी आ जाएँगे और मार्केट जैसे पिज़्ज़ा का टेस्ट तो लाएँगे। तो जो सौटे करके रखा था वेजिटेबल उसको इसका ऊपर डाल दिया। हाँ, इस स्टेज में ना हम लोग फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया, एकदम लो करना है, इसका हाई फ्लेम नहीं करना है। तो मैंने इसके ऊपर जो वेजिटेबल सौटे करके रखा था इसको डाल दिया। आप इस स्टेज में बॉइल्ड एग भी डाल सकते हैं। तो अब देखिए फ्लेम को बिल्कुल लो करके रखना है। अब इसके ऊपर मैं इसमें टमाटो डाल रही हूँ, स्लाइस टमाटो डाल रही हूँ। टमाटो को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगते हैं और इसको तो सैलड में खाती हूँ तो टमाटो को एक्स्ट्रा कोई कच्चा फ्लेवर नहीं रहते हैं, ये कच्चा भी खा सकते हैं। तो इसलिए मैंने इसको लास्ट में डाला, इसको कोई सौटे नहीं किया। अब देखिए इसका लुक्स कैसे आ गई। घर में बनाएंगे आपको पता नहीं चलेगा खाने का टाइम पे। फिर इसका ऊपर मैंने जितना सारे हो सके आप ग्रेटेड चीज़ डाल सकते हैं, चीज़ भी डाल सकते हैं, मेयोनीज़ भी डाल सकते हैं। होममेड मेयोनीज़, बाहर का मेयोनीज़ मत डालिए, उसमें बहुत सारे ऑयल रहते हैं। तो आप देखिए Healthy बनाना है तो इस टाइप का बनिए, टेस्ट भी होंगे, Healthy भी बनेंगे। तो मैंने बहुत सारे ग्रेटेड चीज़ इसका ऊपर डाल दिया, आपको जितना पसंद है आप डाल सकते हैं। इसका ऊपर मैंने चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। चिली फ्लेक्स तो ज़रूर डालना है, तब ज़्यादा मसाला की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा ऑरिगेनो, थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग ऐसा डालेंगे तो इसका टेस्ट तो एकदम बहुत ही अच्छा होने वाला है। आप देखिए घर का सामान से कितना जल्दी बन के रेडी होते हैं। कोई स्पेशल डे में तो आप बना सकते हैं, और जब मन चाहे आप ऐसा जैसे बाहर से पिज़्ज़ा मंगाना है तो नहीं, इसको ऑर्डर करके आप घर पे ऐसा बना सकते हैं। तो ऐसे जैसे हम लोग असेंबल कर लिया ना, इसका बाद इसको थोड़ा सा पानी साइड से स्प्रिंकल कर देंगे तो अब तो हमारा चीज़ मेल्ट होंगे। तो मैंने थोड़ा सा पानी साइड से स्प्रिंकल करके इसको कवर भी कर देना है। तो अब आपका नीचे का ब्रेड भी बहुत अच्छा से पक जाएंगे और ऊपर का चीज़ जो है ना वो भी मेल्ट हो जाएंगे, क्योंकि उसका अंदर जो स्टीम है ना वो स्टीम से ही आपका चीज़ एकदम मेल्ट हो जाएंगे। तो एकदम पिज़्ज़ा का जो लुक है ना वो आ जाएंगे। और वो जो होल है ना उसको आप बंद भी कर सकते हैं, टिश्यू पेपर से उसको बंद कर दीजिए तो बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाते हैं, नहीं तो स्टीम निकाल जाते हैं। तो मैंने बंद नहीं किया, ऐसे ही बहुत अच्छा बन गई। तो आप देखिए इसको मीडियम फ्लेम में ही इसको पकाना है। तो अभी देखिए लुक कितना अच्छा आ गई ना, एकदम मार्केट जैसे। तो एंजॉय कीजिए। Tata, bye bye.